Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Civics का वीडियो लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे एट्थ स्टैंडर्ड के लिए Civics सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर, फ्रेश चैप्टर, जिसका नाम है Indian Judicial System. जी हाँ दोस्तों, एक नया चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं। ऑलमोस्ट हिस्ट्री का एक या दो ही चैप्टर बचा हुआ है एट स्टैंडर्ड का, तो वो हम लोग कंप्लीट करा देंगे। Civics का भी एक या दो चैप्टर बचा हुआ है, तो एक ये हो जाएगा, उसके बाद जो भी बचा है उसको कंप्लीट कर देंगे। यानी सोशल स्टडीज का भी आपका सिलेबस ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है। साइंस और मैथ्स तो पहले ही कंप्लीट हो चुका है, तो आप देखते रहिए, जो भी चैप्टर हो चुका है अच्छे से पढ़ाई करते रहो, कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करते रहो, एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर करते रहो। बाकी इंग्लिश ग्रामर वगैरह पहले से ही है, स्कॉलरशिप के वीडियोज भी पहले से ही है, सब चीज़ है यार दोस्तों हमारे चैनल के अंदर। आप जाओ, मैथ्स ट्रिक्स के वीडियोस भी प्रेजेंट है, जाओ अच्छे से देखो, ठीक है। लेक्चर नंबर वन है आज, पहला लेक्चर है, आराम से शुरुआत करेंगे इस चैप्टर की। तो देखो ये चैप्टर क्या है, Indian Judicial System, ये है क्या? तो सबसे पहले आपको मैं थोड़ा सा जस्ट प्रीवियस कुछ बोलते हैं ना, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें अगर मैं याद दिलाऊं तो अगर आपको पता होगा कि हमारा जो गवर्नमेंट सिस्टम होता है, ठीक है ना, हमारा जो गवर्नमेंट होता है, इसमें बहुत सारी बॉडीज होती हैं। बॉडीज मतलब क्या होती है, बहुत सारे जो लोग हैं मिलकर काम करते हैं, तब जाके एक सरकार चलती है। एक सरकार का मतलब क्या होता है, जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि ये सरकार चल रही है, आज के डेट में बीजेपी गवर्नमेंट, आज के आज के डेट में कांग्रेस गवर्नमेंट है, शिवसेना की गवर्नमेंट है, एनसीपी की गवर्नमेंट है, जो भी गवर्नमेंट है, तो गवर्नमेंट जब चलती है तो उनके अंदर बहुत सारे कंट्रोलिंग बॉडीज होते हैं, बहुत सारे स्ट्रक्चर्स होते हैं, बहुत सारे रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं। तो वो क्या होते हैं, एक बेसिकल तौर पे अगर बात किया जाए तो गवर्नमेंट सबसे ज्यादा दो मेन हिस्सा होता है, एक होता है लेजिस्लेचर, ठीक है, लेजिस्लेचर होता है, और दूसरे जो होते हैं वो होते हैं एग्जीक्यूटिव्स, ठीक है ना। क्या होते हैं, एक होता है लेजिस्लेटिव, दूसरे होते हैं एग्जीक्यूटिव, ठीक है। अब इसके अलावा अगर बात करें तो लेजिस्लेचर में दो हिस्से आ जाते हैं, आपको अगर पता होगा तो लेजिस्लेचर में आपके दो हिस्से आ जाते हैं। एक होता है आपका लोकसभा, ठीक है, पार्लियामेंट्री हाउस जिसको बोलते हैं ना, there are two houses in the parliament, ठीक है। तो लेजिस्लेचर में एक लोकसभा हो जाता है, दूसरा हो जाता है राज्यसभा, जो अपना अपना फंक्शंस करते हैं। और ये सब चीजें ऑलरेडी हमने प्रीवियस चैप्टर्स में डिस्कस की हैं कि किसका क्या रोल होता है, लोकसभा का क्या रोल है, राज्यसभा का क्या रोल है, क्या आ, बोलते हैं ना कंसिडरेशन अमाउंट क्या होना चाहिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, ये सभी चीज हमने डिस्कस किया था प्रीवियस चैप्टर्स में, तो आप जाके देख लेना, आपको पता पता चल जाएगा। लेकिन वही अगर एग्जीक्यूटिव्स की अगर हम बात करें तो एग्जीक्यूटिव्स में क्या होते हैं, प्राइम मिनिस्टर्स होते हैं और उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, ठीक है ना, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। यानी कि अगर ये जितने भी लोग मैंने बोला यहाँ पे, ये अगर मिल जाएंगे आपस में, तब जाके गवर्नमेंट काम कर पाएगी अपना, तब जाके सरकार चल पाएगी, ठीक है ना। यानी कि लोकसभा, राज्यसभा, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव असेंबली, ठीक है ना, parliamentary house, prime ministers and उनके जितने भी मिनिस्टर्स होंगे, अलग अलग मिनिस्ट्री होगी ना, health ministry, home ministry, defence ministry, ठीक है ना, कम्युनिकेशन एंड टेलीकास्ट मिनिस्ट्री, इस प्रकार की कई सारी मिनिस्ट्री होती है। तो हर एक लोग अपना अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते हैं और उनके अंदर भी कई सारे कार्यकर्ता होते हैं जो अपना काम करते हैं, ठीक है। लेकिन इसके अलावा गवर्नमेंट को कंट्रोल करने के लिए कोई एक तो बॉडी होगा जो ये चीज़ देखे, ये चीज़ सुनिश्चित करे कि ये जो गवर्नमेंट काम कर रही है ये एक प्रॉपर तरीके से कर रही है कि नहीं, कहीं ये गवर्नमेंट कुछ गलत काम तो नहीं कर रही है। अगर कुछ गवर्नमेंट लोगों के खिलाफ अन्याय करती है तो वो लोग कहाँ पे जाएं, कुछ तो ऐसा एक बॉडी होगा, तो वो जो बॉडी होगा वो होगा दोस्तों हमारा जुडिशियल सिस्टम। क्या होगा दोस्तों? हमारा जुडिशियल सिस्टम। और जुडिशियल सिस्टम को ही हम लोग प्यार से क्या बोलते हैं दोस्तों? कोर्ट कचहरी, कोर्ट्स, पता है ना, कोर्ट, अदालत, कचहरी, इस प्रकार की चीजें हम लोग बोलते हैं। तो कोर्ट होना बहुत ज्यादा जरूरी है। एंड हमारे देश में अगर कोर्ट की बात किया जाए तो बहुत सारे टाइप के कोर्ट होते हैं, ठीक है ना। एक बेसिक कोर्ट होते हैं नॉर्मली, फिर एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कोर्ट होते हैं, ठीक है ना। हर एक का अपना अपना नाम होता है, ठीक है ना, आप सर्च कर लेना वो सब चीज़। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कोर्ट होते हैं। फिर इसके अलावा अगर हम बात करें हाई कोर्ट होता है, ठीक है ना, जो मेनली आपको हर सिटीज़ में, मेनली बड़े बड़े सिटीज़ में आपको देखने मिलेगा, जैसे मुंबई हाई हाई कोर्ट है, ठीक है ना। इसके अलावा हाई कोर्ट के अलावा हाई कोर्ट के अलावा आपको देखने मिलेगा सुप्रीम कोर्ट, जो सबसे बड़ा कोर्ट माना जाता है एक्सट्रीम लेवल पे, सुप्रीम कोर्ट। ऐसे कई सारे कोर्ट हमारे देश में मौजूद है जो ये चीज़ों को देखते हैं, ये चीज़ को प्रॉपर तरीके से मैनेज करते हैं कि यार कोई चीज़ गलत ना हो, कोई चीज़ लोगों के खिलाफ ना हो, कोई बिल अगर आपने पास किया, कोई लॉ कानून अगर आपने पास किया है तो वो कानून सही है कि नहीं लोगों के लिए, अगर लोग उसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं तो किसके पास जाएंगे और क्या चीज़ सुरक्षित करना है, ये सभी चीज़ देखने का रिस्पॉन्सिबिलिटी इन कोर्ट्स के पास होती है अलग अलग लेवल पे, ठीक है ना। तो वही अगर हम बात करें तो हर एक इंसान जो हमारे देश में रहता है, हर एक के थॉट्स जो होते हैं वो अलग होते हैं, थॉट प्रोसेस अलग होते हैं, ठीक है ना, लैंग्वेजेस अलग होते हैं, ठीक है ना, रिलीजियन अलग होता है। तो हर एक का क्या होता है, एक अपना अपना तरीका होता है सोचने का। कोई सोचेगा कि नहीं ये वाला पार्टी अच्छा है, जैसे होता है ना ये बीजेपी अच्छा है, कोई बोलता है कांग्रेस अच्छा है, कोई बोलता है नहीं शिवसेना इज द बेस्ट, कोई बोलता है नहीं जो महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना है वो सबसे बेस्ट है। तो इस प्रकार से कई सारे लोग अलग अलग बातें कहते हैं। तो मतलब हर एक को अपना अपना बात बोलने का हक है, क्योंकि ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। ये एक हमें संविधान में बोला गया कि आपको जो धर्म मानना है मानो, आपको जो जिस जिस जिसके साथ अच्छा लगता है उसके साथ रहो, जो लैंग्वेज बोलना है बोलो, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है, ठीक है ना, ऐसा बात बोला गया है। इसका मतलब हर एक का थॉट प्रोसेस एक अलग होगा, किसको कुछ अच्छा लगता है, किसको कुछ अच्छा लगता है। तो इसके वजह से क्या होता है, एक कंफ्लिक्ट होने का चांसेस बहुत ज्यादा होता है। कंफ्लिक्ट मतलब एक दूसरे से अगर मेरी बात नहीं जम रही है तो उसको मार दिया एक चमाट, वो बोलेगा नहीं ये अच्छा है, मैं बोलूंगा नहीं ये अच्छा है, वो बोलेगा नहीं तू कैसे बोला ये अच्छा नहीं है, मार दिया एक चमाट खींच के, तो क्या होगा, लड़ाई झगड़ा हो जाएगा, कंफ्लिक्ट हो जाएगा। तो उसको सॉल्व कौन करवाएगा, ये कोर्ट सॉल्व करवाएंगे, ठीक है ना, ये जो कोर्ट्स है वो सॉल्व करवाएंगे। तो जितने भी चीजें होती है, चाहे वो पॉलिटिकल मुद्दा हो, चाहे वो पर्सनल मुद्दा हो, चाहे वो कोई एक रिलेशनशिप का मुद्दा हो, हर एक चीज के मुद्दे के ऊपर एक सिस्टम, एक बॉडी यहां पे प्रेजेंट है जो कि क्या करता है, ये चीज देखता है कि चीजें खराब ना हो, उसको कैसे बेहतर किया जाए, और कुछ अलग अगर हुआ है, इनजस्टिस हुआ है, किसी के खिलाफ अन्याय हुआ है, तो उसको कैसे न्याय न्याय दिया जाए, ठीक है। तो ये सब चीज काम जो होता है वो कोर्ट्स का होता है, ठीक है। तो जितने भी लोगों को अधिकार जो दिए जाते हैं, अगर उसका वो गलत फायदा उठा रहे हैं, जैसे कि अगर एग्जाम्पल के तौर पे प्राइम मिनिस्टर से, तो प्राइम मिनिस्टर एक हो गया समझ लो कोई भी, अब प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद वो सोच रहा है कि यार मैं तो मस्त प्राइम मिनिस्टर बन गया हूँ, अब मेरी मर्जी चलेगी यहाँ पे, तो वो कुछ भी कर रहा है, लाइक जो भी देश के लिए अच्छा नहीं है वो भी कर रहा है, हर चीज़ गलत कर रहा है। तो कहीं ना कहीं लोगों को वो चीज़ दिखेगा, लोग किसके पास जाएंगे, कोर्ट में जाएंगे, अपील दायर करेंगे कि हाँ ऐसा ऐसा है, तो कोर्ट ऑर्डर दे सकता है प्राइम मिनिस्टर को हटाने का। मतलब कोर्ट के पास इतनी पावर होती है कि वो चीज़ क्या कर सकता है, एक ऑर्डर दे सकता है। किसको, गवर्नमेंट को ऑर्डर दे सकता है कोर्ट। अगर कोर्ट ने कुछ, माफ कीजिएगा, अगर गवर्नमेंट ने कुछ कानून को पास किया है, समझ लो, ठीक है ना, कोई भी बिल हो सकता है, तो अगर वो बिल को पास किया है तो लेकिन आ, सरकार जो है पास करने के बाद यहाँ पे शांत हो गई, लेकिन जो लोग हैं उनको पसंद नहीं आया कि ये बिल हमारे लिए अच्छा नहीं है, ये कानून हमारे लिए अच्छा नहीं है, इसको वापस लो, ये काला कानून है, ये वापस लो। इस प्रकार से अगर आंदोलन होने लगे तो वो बात बात कहाँ तक पहुंचेगी, वो कोर्ट तक बात पहुंचेगी। एंड कोर्ट को जब ऐसा लगेगा कि हाँ ये जो पब्लिक बोल रही है वो सही है और इनके आंदोलन की वजह से ये कानून को आपको वापस लेना पड़ेगा, तो कोर्ट क्या करेगा, ऑर्डर दे देगा। किसको ऑर्डर दे देगा, गवर्नमेंट को ऑर्डर दे देगा कि भैया आपका ये जो कानून है ये लोग को मंजूर नहीं है, ये आप वापस ले लो भाई, नहीं चलने वाला तुम्हारा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से कई सारी चीज, मतलब कोर्ट के पास इतना क्या होता है दोस्तों, पावर होता है, ठीक है। साथ ही में कोर्ट के पास ऐसा भी पावर होता है कि वो जो भी गरीब लोग हैं, वीकर सेक्शन के लोग हैं, यानी कि जो पहले के ज़माने में नॉर्मली क्या होता था कि जो नीचे लोअर कास्ट के लोग होते थे, लोअर क्लास के लोग होते थे, उनको बहुत ज़्यादा असुविधाएं होती थी। तो उसको ओवरकम करने के लिए, लेट सपोज आपका एक अधिकार है, आपका एक संवैधानिक हक है और आपको वो हक को लेने नहीं दिया जा रहा है, तो आप कोर्ट में अपील कर सकते हो, कोर्ट में केस कर सकते हो, पिटीशन दायर कर सकते हो, तो आपको वो हक लेने के लिए आपको कोर्ट जो है हेल्प करेगा। इस प्रकार से वीकर सेक्शन को ये किया जाएगा। तो विमेंस के लिए, चिल्ड्रंस के लिए, ठीक है ना, साथ ही में जो अगर आप ये बोलते हैं ना हैंडीकैप पर्सन होते हैं, डिफरेंशिएट एबल पर्सन होते हैं उनके लिए, साथ ही में जो ट्रांसजेंडर होते हैं, आपको पता है ट्रांसजेंडर जो थर्ड जेंडर हम लोग बोलते हैं, मेल और फीमेल के अलावा एक और जेंडर होता है ट्रांसजेंडर जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, तो उनके लिए भी कुछ अगर उनके साथ अन्याय हो रहा है, उनके खिलाफ कुछ है, तो इस प्रकार से वो अपील कर सकते हैं और कोर्ट उनको हेल्प करेगा, ठीक है। अब इसके अलावा कई सारे लीगल मैटर्स भी कोर्ट देखता है। लीगल मैटर्स कुछ भी हो सकता है। लेट सपोज कि आपका आ, आ, कुछ प्रॉब्लम हो गया है रिगार्डिंग बिल्डिंग्स, ठीक है ना, रिगार्डिंग कुछ ऐसा केस आपके खिलाफ बन गया, तो आप वो चीज़ के लिए भी जो है वो कोर्ट में जा सकते हो। मतलब कई सारे फैक्टर्स है, उसके लिए आप कोर्ट का दरवाज़ा जो है खटखटा सकते हो। इससे आप क्या कर सकते हो, फ्रीडम पा सकते हो। अगर आपके खिलाफ कुछ हो रहा है, इनइक्वालिटी आपके खिलाफ है तो इक्वालिटी मेंटेन कर सकते हो, ठीक है। आपके खिलाफ इनजस्टिस, अन्याय अगर हो रहा है तो आप उससे जस्टिस मांग सकते हो। इस प्रकार से कई सारी चीज़ें जो है ये बताता है और ये सब चीज़ें हमारे डेमोक्रेसी को मजबूत करता है। आपको पता है हमारा डेमोक्रेसी जो है, लोकतंत्र जो है, ठीक है, हमारा लोकतंत्र इसी से तो चलता है। हमारा देश क्या है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल नेशन है, ठीक है ना, हमारा डेमोक्रेटिक कंट्री है हमारा, ठीक है ना, संवैधानिक है, ठीक है ना, इसमें लोकतंत्र चलता है, लोकशाही चलता है। तो इस प्रकार से कई सारी चीज़ें हैं, तो सब मिलजुल के ही काम करेंगे और उसको सब चीज़ को मैनेज कौन करेगा, हमारा इंडिया का जुडिशियल सिस्टम, जितने भी कोर्ट्स है सब मिलके करेंगे, ठीक है। और जो भी लॉ बनेगा, जो भी कानून बनेगा, ठीक है ना, उसके जो रूल्स होंगे वो रूल्स को ऑबे करने की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोर्ट द्वारा दी जाएगी, ठीक है ना। कोर्ट जो होते हैं वो रूल्स को ऑबे करना कि यार ये वो रूल्स बनाए गए हैं तो आप इस चीज़ को फॉलो करो। लेट सपोज कोई एक रूल बनाया हुआ है, चोरी करना गलत बात है, ये रूल बन गया, समझ लो एग्जाम्पल के तौर पे, चोरी करना बुरी बात है, गलत बात है, तो एक रूल बन गया। अब रूल बनने के बाद भी फिर कोई इंसान चोरी कर रहा है, आज भी करते हैं ये लोग, चोरी करते हैं, ठीक है ना, चोरी करते हैं, बहुत सारे गलत गलत चीज़ें भी हो रही हैं। तो अगर वो इंसान वो कर रहा है तो उसने क्या किया है, वो जो रूल बनाया है उसने रूल को क्या किया है, ब्रेक किया है। तो रूल जब ब्रेक करेगा तो उसके खिलाफ क्या बनेगा, केस बनेगा। तो वो केस कहाँ पे जाएगा दोस्तों, कोर्ट में जाएगा। एंड कोर्ट क्या करेगा, उसको सजा सुनाएगा अकॉर्डिंग टू दिस एक्ट. बोलते हैं ना 320 दफा मैं आपको उम्र कैद की सजा सुनाता हूं। इस प्रकार से कई सारी चीजें होती है, आपने सुना होगा, मूवी में देखा होगा, मैं भी आज तक गया नहीं हूं लेकिन मैंने देखा है, मूवीज में देखा है, मैंने कहीं सुना है। तो ऐसे कई सारी धाराएं लगती है, सेक्शन इतना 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 आपको ये सजा सुनाई जाती है। तो मतलब हर एक रूल्स के लिए एक सेक्शंस बने हुए हैं, उसके अकॉर्डिंगली वो फैसले सुनाते हैं, ठीक है। तो कोई चीज़ गलत हो रहा है तो उसके खिलाफ केस होगा एंड वो कोर्ट में जाएगा। कोर्ट में जो प्रोसिक्यूशंस होंगे, यहाँ भी जो भी आ, बोलते हैं ना, एक इधर से बोलता है, एक इधर से बोलता है, दो वकील होते हैं, अपनी अपनी दलीलें पेश करेंगे, वो ऐसा सबूत पेश करेगा, ये ऐसा सबूत करेगा। तो इस प्रकार से चीज़ें जो है वो आपने देखी होगी, ठीक है। तो ये जो लॉ है, आ, कहीं ना कहीं जितने भी लॉ बने हुए हैं ये किसी के लिए अलग नहीं है। समझ लो चोरी करना अगर गलत बात है तो कोई अमीर इंसान चोरी करता है तो उसको माफ़ कर दिया जाएगा और कोई गरीब इंसान चोरी करता है तो उसको सजा दे दिया जाएगा, ये ऐसा नहीं है। ये जो लॉ होते हैं, ये जो रूल्स होते हैं, ये सबको इक्वल होते हैं, इक्वालिटी जो है ना मेंटेन करने के लिए। The law is meant for everyone, the law is equal to everyone, चाहे वो गरीब हो, ठीक है ना, रिच हो, पुअर हो, फॉरवर्ड हो, बैकवर्ड हो, इस प्रकार से कई सारे लोग हो, चाहे वो आदमी हो, औरत हो, हर चीज़ के लिए रूल जो है वो सेम बने गए हैं। और यही चीज़ का जो सही तरीके से पालन जो है वो कौन करवाता है, हमारा जुडिशियल सिस्टम, हमारे जो जजेस होते हैं <coughs> वो फैसला सुनाते हैं, <coughs> ठीक है, माफ करना दोस्तों, ओके। और साथ ही में जो लोगों का संवैधानिक अधिकार है, जो राइट है लोगों का, राइट्स जो हक है ना, वो भी मेंटेन करवाता है हमारा कोर्ट्स, ठीक है ना। तो जितने भी कोर्ट्स हैं हर एक का अपना अपना लेवल होता है। अब जैसे कि कई सारे कोर्ट होते हैं जो बेसिक लेवल पे काम करते हैं, फैमिली कोर्ट वगैरह भी होते हैं, छोटा मोटा छोटा मोटा जो फैमिली डिस्प्यूट्स हो जाता है, डाइवोर्स का मैटर होता है, इस प्रकार से कई सारे जो चीज़ें होती हैं वो छोटे मोटे कोर्ट में होती हैं, ठीक है। लेकिन जो बड़े क्रिमिनल एक्टिविटीज़ होते हैं वो कभी कभी डिस्ट्रिक्ट लेवल से भी ऊपर जाते हैं, हाई कोर्ट तक जाते हैं। फिर अगर हाई कोर्ट में फैसला नहीं हो पाया तो वो एक्सट्रीम लेवल पर सुप्रीम कोर्ट तक जाता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से कई सारे लोग अपील कर सकते हैं। अगर हाई कोर्ट ने आपको फैसला सुना दिया कि आप मुजरिम हो, लेकिन आपको पता है कि मैं मुजरिम नहीं हूं, मेरे से कोई गलती नहीं है, तो आप अपना केस को वापस से अपील कर सकते हो, सुप्रीम कोर्ट तक लेके जा सकते हो। हाँ, अलग बात है वो खर्चा वगैरह होगा वकील का जो भी है वो समझ लेना, ठीक है। तो इस प्रकार से कई सारी चीजें होती हैं, ठीक है। तो लॉ को मेंटेन करना ये सब इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ठीक है। अब ये जो जुडिशियरी सिस्टम होता है इसका स्ट्रक्चर क्या है, ये हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो स्ट्रक्चर ऑफ जुडिशियरी सिस्टम, ठीक है। तो क्या स्ट्रक्चर है जुडिशियरी सिस्टम का, ये हम लोग अगर देखेंगे यहाँ पे तो बेसिकली जैसे कि आप जानते हो कि हमारा जो कंट्री है ये एक लौता एक कंट्री नहीं है। ये कंट्री के अंदर अगर आप देखोगे तो there are so many states, ठीक है ना, बहुत सारे स्टेट्स है और हर एक स्टेट में आपको देखने मिलेंगे कोर्ट, ठीक है ना। हर एक स्टेट में क्या मिलेंगे आपको, अलग अलग कोर्ट देखने मिलेंगे। तो मतलब कहीं ना कहीं अगर बात किया जाता है तो हर स्टेट अपनी तरह अपनी तरीके से जो है स्टेट गवर्नमेंट चलाता है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट तो एक ही होगा जो पूरे देश को कंट्रोल करेगा। जैसे आज के डेट में बीजेपी गवर्नमेंट है वो पूरे सेंट्रल को कवर कर रहा है, लेकिन आप अलग अलग स्टेट्स में जाओगे तो आपको अलग अलग गवर्नमेंट देखने मिलेगी। महाराष्ट्र में आप देखोगे तो लगभग दो से तीन पार्टी मिलके, कांग्रेस, एनसीपी एंड शिवसेना, ये तीनों मिलके एक गवर्नमेंट चला रहे हैं, ठीक है ना।
आप वही गुजरात में चले जाओ तो बीजेपी की गवर्नमेंट है, ठीक है ना। ऐसे अलग अलग यूपी में जाओ बीजेपी की गवर्नमेंट है, तो ऐसे अलग अलग जगह जाओ तो आपको अलग अलग पार्टीज के गवर्नमेंट मिलेंगे। यानी कि आपको देखने मिलेगा कि हर स्टेट में जो गवर्नमेंट रन करने का, जो एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसेस करने का जो तरीका है वो काफी ज्यादा अलग अलग है। इससे ये पता चलता है कि उनके जो लॉज रहेंगे वो थोड़े बहुत डिफ्रेंशिएट रहेंगे एक दूसरे से। तो इस प्रकार से कई सारी चीजें होती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है, ठीक है ना, कि रूल्स बदल जाए, कि अगर चोरी करना गुजरात में गलत बात है तो महाराष्ट्र में भी गलत बात है। तो ये जो रूल्स होंगे, कॉमन रूल्स होते हैं, वो सेम होते हैं ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो। और ये जो जितने भी कोर्ट्स होते हैं ये सब अंडर आ जाते हैं किसके, हाई कोर्ट के और सुप्रीम कोर्ट के, ठीक है ना। तो जितने भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं तो उनके ऊपर कौन होता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जितने भी जितने भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है सबके ऊपर कौन होगा, हाई कोर्ट होगा, और हाई कोर्ट के भी ऊपर कौन होगा, सुप्रीम कोर्ट होगा। तो इस प्रकार से कई सारी चीजें होती है दोस्तों, ठीक है ना, जुडिशरी सिस्टम में। और यही उसका क्या होता है, स्ट्रक्चर होता है। और जैसा कि अगर कुछ हाई कोर्ट में अगर फैसला नहीं हो पा रहा है तो वो सुप्रीम कोर्ट तक चले जाता है फैसला, और वहां पे जजेस जो बैठे होते हैं, जो पैनल्स बैठे होते हैं, वो अपना फैसला जो है सुनाते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो ये जो सुप्रीम कोर्ट है, जैसे मैंने बोला ये हायर बॉडी है, सबसे हायर बॉडी हमारे देश का जुडिशरी सिस्टम में सुप्रीम कोर्ट है। तो ये सुप्रीम कोर्ट क्या होता है, कैसे काम करता है, इनका मेन फंक्शन क्या है, ये सभी चीज हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आज नहीं, इसको हम लेके आएंगे हमारे अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर टू में। तो फटाफट से मैं दोस्तों लेक्चर नंबर टू भी लेकर आ जाऊंगा। आज का वीडियो पहला ही लेक्चर था, इस चैप्टर का शुरुआत हमने किया था, तो बहुत बेहतरीन तरीके से आपको बेसिक नॉलेज दे दिया बहुत अच्छी तरीके से। लेकिन आगे का पूरा डिटेल सुप्रीम कोर्ट के बारे में ये हम लोग लेक्चर नंबर टू में डिस्कस करेंगे। बहुत ही मजेदार होगा लेक्चर, आप लोग अच्छे से पढ़ाई करते रहना, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये बेसिक चीज समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया दोस्तों तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताना अच्छा लगा है कि नहीं लगा है, और साथ ही में वीडियो को लाइक जरूर से करना, अच्छे से लाइक करना, दबा के लाइक करो, क्योंकि आप लोग जब लाइक करते हो, ज्यादा लाइक दिखता है तो हमें मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज जितना हो सके उतना लाइक कर देना। एंड साथ ही में फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हो, अभी तक अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और ये वीडियो को जितना हो सके लोगों तक शेयर कर देना, जितना हो सके उतना शेयर करो। क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत लोगों को पता भी नहीं चलता है कि सिविक्स का ये जो पार्ट है, जैसे Indian Judiciary System है, इसको कोई अच्छे से पढ़ा भी सकता है क्या, क्योंकि बहुत सारे नॉर्मली जो लोग हैं वो सिर्फ रट्टा मार के चले जाते हैं, समझ के नहीं जाते। तो समझ के जाना है, कंसेप्चुअल नॉलेज अगर आप रखोगे तो आपको आगे भी याद आएगा, हाँ इंडियन जुडिशियल सिस्टम में ऐसे ऐसी चीज़ें होती हैं। तो ये सब चीज़ आपके दिमाग में रहनी चाहिए परमानेंटली। तो इसके लिए जितना हो सके नॉलेज गेन करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो वीडियोस को। एंड दोस्तों तो जल्दी मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.